नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ईडी समन के खिलाफ Cm Hemant की अर्जी खारिज, फिर एससी जाएंगे सीएम। ईडी के समन को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका शुक्रवार को Jharkhand हाईकोर्ट ने खारिज कर दी। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने याचिका को सुनवाई योग्य नहीं बताया और खारिज कर दिया। ईडी ने हेमंत सोरेन को जमीन घोटाले से जुड़े मामले में पूछताछ के लिए पांच बार समन जारी किए थे, लेकिन वह ईडी के समक्ष उपस्थित नहीं हुए। उन्होंने समन को गलत बताते हुए हाई कोर्ट से इसे रद्द करने का आग्रह किया था। बता दें, हेमंत सोरेन की ओर से पक्ष रखते हुए सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा है कि सोरेन के खिलाफ कोई केस दर्ज नहीं है, ऐसे में उन्हें समन जारी करना उचित नहीं है। ईडी ने समन में यह स्पष्ट नहीं किया है कि आरोपी या गवाह किस रूप में समन जारी किया गया, इसलिए समन रद्द कर देना चाहिए। ईडी का पक्ष रखते हुए additional solicitor general SV Raju ने कहा है कि सीएम ने समन का पहले ही उल्लंघन किया है, वह किसी भी समन पर उपस्थित नहीं हुए हैं। समन की अवधि समाप्त हो गई है, ऐसे में अब समन को चुनौती देने का कोई औचित्य नहीं है, इसलिए उन्हें राहत नहीं दी जा सकती है। एससी एसटी विद्यार्थियों को मिलेगी साइकिल की राशि। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा पिछड़े वर्ग के छात्र छात्राओं को वित्तीय वर्ष 2020-21, 2021-22 तथा 22-23 के लिए साइकिल नहीं देने पर राशि डीबीटी करने का निर्णय लिया गया है। इस संबंध में कैबिनेट की स्वीकृति के बाद डीबीटी के लिए आवश्यक प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है, लेकिन सामान्य श्रेणी के छात्र छात्राओं के लिए अभी तक फैसला नहीं हो पाया। ऐसे में इस श्रेणी के अभ्यर्थियों को राशि या साइकिल के लिए अभी और इंतजार करना होगा। दरअसल अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा पिछड़े वर्ग के कक्षा आठवीं के छात्र छात्राओं को साइकिल कल्याण विभाग द्वारा दी जाती है। इस विभाग द्वारा टेंडर पूरा नहीं किए जाने के कारण तीन वित्तीय वर्षों में विद्यार्थियों को साइकिल नहीं दी जा सकी थी। Jharkhand में अवैध तरीके से प्रैक्टिस कर रहे चार हजार से ज़्यादा डॉक्टरों के खिलाफ मेडिकल बोर्ड सख्त। Jharkhand राज्य मेडिकल बोर्ड के रजिस्ट्रार डॉक्टर विमलेश सिंह के मुताबिक राज्य में करीब चौदह से पंद्रह हजार एलोपैथिक डॉक्टर हैं, लेकिन राज्य रजिस्ट्रेशन बोर्ड में सिर्फ नवासी सौ डॉक्टरों ने ही रजिस्ट्रेशन कराया है। काउंसिल को यह भी पता है कि लगभग दो हज़ार डॉक्टरों ने पूर्ववर्ती एमसीआई के साथ पंजीकरण कराया है। वे राज्य में प्रैक्टिस करने के लिए वैध हैं, लेकिन चार हज़ार डॉक्टर ऐसे हैं जो दूसरे राज्यों के मेडिकल बोर्ड से पंजीकृत हैं। डॉक्टर विमलेश सिंह के मुताबिक यह कहीं से भी वैध नहीं है। ऐसे में कई बार मौका देने के बाद भी Jharkhand राज्य मेडिकल बोर्ड से रजिस्ट्रेशन नहीं कराने वाले डॉक्टरों को नोटिस भेजा जाएगा। इसके बाद भी यदि वे राज्य मेडिकल बोर्ड में निबंधन नहीं कराते हैं तो आगे की कार्रवाई की जाएगी।
Jharkhand से लौट गया मानसून, 26 प्रतिशत कम हुई बारिश। मानसून 13 अक्टूबर को Jharkhand से विदा हो गया है। 9 अक्टूबर को पलामू प्रमंडल से मानसून के लौटने की शुरुआत हुई थी। अब पूरी तरह राज्य से इसकी विदाई हो चुकी है। मानसून की बारिश सात सौ बावन मिलीमीटर हुई। इस बार 26 फीसदी कम बारिश हुई है। बता दें 18 जून को Jharkhand में मानसून का आगमन हुआ था। जून व जुलाई में मानसून काफ़ी कमज़ोर रहा। वहीं अगस्त और सितंबर में मानसून की अच्छी बारिश हुई है। एक अक्टूबर से लेकर 13 अक्टूबर तक Jharkhand में जोरदार बारिश हुई है। मौसम विभाग की माने तो 2013 में Jharkhand में 18 जून को मानसून का आगमन हुआ था और 19 अक्टूबर को विदा हो गया था। इसी तरह 2022 में 18 जून को मानसून का Jharkhand आगमन हुआ और 20 अक्टूबर को वापस लौट गया था। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा बोले, देश भर में खोले जाएंगे 740 एकलव्य विद्यालय। केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा ने कहा है कि जनजातीय क्षेत्रों के सभी प्रखंडों में एक एक एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय खोले जा रहे हैं। पूरे देश में 740 एकलव्य विद्यालय खोले जाएंगे। एक विद्यालय में 240 छात्र और 240 छात्राएं, कुल 480 विद्यार्थी पढ़ेंगे। केंद्रीय मंत्री शुक्रवार को तोरपा प्रखंड के सरिद केल और मुरहू में एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय के निर्माण के आधारशिला रखने के बाद जन समुदाय को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि आने वाले समय में एकलव्य विद्यालय शिक्षा के क्षेत्र में मील का पत्थर साबित होंगे और यहां से वैज्ञानिक, अभियंता, डॉक्टर आदि बन देश का नाम रोशन करेंगे। जे गुरुजी मोबाइल ऐप से पढ़ेंगे सरकारी स्कूल के बच्चे। निजी स्कूलों के तर्ज पर Jharkhand के सरकारी स्कूल को इन दिनों मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ शिक्षा देने की तैयारी चल रही है। सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के खोले जाने के बाद अब राज्य सरकार ऑनलाइन डिजिटल शिक्षा देने पर जुटी है। इसी कड़ी में 16 अक्टूबर को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन जे गुरुजी ऐप की शुरुआत करेंगे। बता दें, Jharkhand शिक्षा विभाग द्वारा तैयार जे गुरुजी मोबाइल ऐप सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा मुहैया कराएगा। खास बात यह है कि इस ऐप में बच्चों को स्कूल के साथ साथ घर में भी ऑडियो वीडियो के साथ डिजिटल स्क्रिप्ट के साथ पढ़ाई कर सकेंगे। शिक्षा सचिव के रवि कुमार के अनुसार आमतौर पर सरकारी स्कूलों के बच्चे कई तरह के ऑनलाइन ऐप सब्सक्राइब नहीं कर पाते थे, जिस वजह से नई टेक्नोलॉजी के साथ पढ़ाई से वे वंचित रह जाते थे। Ranchi एयरपोर्ट पर सुरक्षा कर्मियों ने किया मॉक ड्रिल। Ranchi के बिरसा मुंडा हवाई अड्डा पर मॉक ड्रिल के माध्यम से सुरक्षा व्यवस्था का आकलन किया गया और जवानों को ट्रेनिंग दी गई। मॉक ड्रिल के दौरान सीआईएसएफ के जवानों और Jharkhand पुलिस के जवानों को सूचना मिली थी कि एयरपोर्ट में किसी स्थान पर बम पाया गया है। जानकारी मिलते ही टीम एक्टिव हो गई और बम को ढूंढ कर निकाला गया। इसके बाद उसको डिफ्यूज किया गया। बता दें, राजधानी Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर शुक्रवार को देर शाम मॉक ड्रिल किया गया। इसमें Jharkhand पुलिस की टीम के साथ साथ सीआईएसएफ के जवान भी शामिल रहे।
मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने चैंपियनशिप से जुड़े इवेंट मैस्कोट जूही और ट्रॉफी का किया अनावरण। 27 अक्टूबर से Ranchi में होने वाले वीमेंस एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 को लेकर तैयारियां जोरों पर है। शुक्रवार 13 अक्टूबर को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Jharkhand मंत्रालय में इस चैंपियनशिप से जुड़े इवेंट मैस्कोट जूही और ट्रॉफी का अनावरण किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि हमारी सरकार की प्राथमिकताओं में खेल एक अहम हिस्सा है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि यहाँ के खिलाड़ी अपनी प्रतिभा से न केवल देश बल्कि विदेशों में Jharkhand का नाम रोशन कर चुके हैं। यहाँ के खिलाड़ियों ने राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाई है। इसके लिए खेलों से जुड़ी व्यवस्थाओं और संसाधनों को सरकार मजबूत कर रही है। हमारा लक्ष्य है कि देश में राष्ट्रीय स्तर पर कोई भी खेल के टीम तैयार हो तो उसमें Jharkhand के खिलाड़ी हमेशा शामिल रहे। 16 नवंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे छप्पन सौ मनरेगा कर्मी। रोजगार गारंटी योजना मनरेगा के तहत सेवारत राज्य भर के लगभग छप्पन सौ मनरेगा कर्मियों ने 16 नवंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल की घोषणा की है। इससे पहले राज्य भर के मनरेगा कर्मी सेवा नियमितीकरण और वेतनमान की मांग को लेकर 30 अक्टूबर को ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव करेंगे। इसके बाद भी मांगे पूरी नहीं हुई तो Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ नवंबर के पहले पखवाड़े में मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेगा। बता दें, मनरेगा कर्मियों की सेवा राजस्थान और हिमाचल प्रदेश की तर्ज पर नियमित की जाए। सेवा नियमितीकरण तक श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा निर्धारित वेतन और दस प्रतिशत प्रति वर्ष की बढ़ोतरी का प्रावधान किया जाए। अन्य राज्यों की तरह मानदेय बढ़ाया जाए, मांगे हैं। Cm Hemant ने पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों के साथ की बैठक। त्योहार के दौरान असामाजिक तत्वों पर नकेल कसने के लिए राज्य सरकार तैयारी में जुट गई है। शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने हाई लेवल बैठक कर अधिकारियों को दुर्गा पूजा और अन्य त्योहारों के दौरान चौकसी बरतने का निर्देश दिया है। Jharkhand मंत्रालय में हुई बैठक के दौरान विधि व्यवस्था को लेकर मुख्यमंत्री ने वरीय अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी जिले के उपायुक्तों और पुलिस अधीक्षक को निर्देश देते हुए कहा है कि पर्व त्यौहार शांतिपूर्ण संपन्न हो, कहीं भी हिंसा या उपद्रव की घटना नहीं हो, इसे सुनिश्चित किया जाए। Jharkhand में 713 पंडाल संवेदनशील। Jharkhand में दुर्गा पूजा को लेकर विशेष सतर्कता बरती जाएगी। संवेदनशील जगहों को चिन्हित करने से लेकर सांप्रदायिक घटनाओं में सक्रिय रहे लोगों पर भी नजर रहेगी। इन्हें चिन्हित भी कर लिया गया है। शुक्रवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के साथ बैठक के दौरान पुलिस ने तैयारी का खाका पेश किया। बैठक में बताया गया कि Ranchi के पचहत्तर समेत राज्य भर के 713 पंडाल संवेदनशील श्रेणी में रखे गए हैं। वहीं राजधानी में क्यूआरटी की 240 टीमें गठित की गई है, जो किसी भी परिस्थिति में तत्काल एक्टिव होगी। शराब तस्करी करने वाले भी चिन्हित किए गए हैं। पूजा के दौरान सांप्रदायिक वारदातों में बीते 10 सालों में शामिल रहे प्रत्येक शख्स की जानकारी जुटाई गई है।
एक करोड़ के इनामी मिसिर बेसरा के दस्ते से मुठभेड़। पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा में शुक्रवार सुबह एक करोड़ रुपए के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा के दस्ते के साथ पुलिस और सुरक्षा बलों की मुठभेड़ हो गई। दोनों ओर से कई राउंड फायरिंग हुई। पुलिस और सुरक्षा बलों को भारी पड़ता देख नक्सली विस्फोटक कर भाग गए। फायरिंग में कई नक्सलियों को गोली लगी है, हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। नक्सलियों के खिलाफ 10 अक्टूबर से गोइलकेरा इलाके में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। अभियान के दौरान शुक्रवार को गबामिया बोरू तिलाईबेड़ा जंगल में नक्सलियों ने सुरक्षा बलों पर फायरिंग शुरू कर दी। फायरिंग के बाद सुरक्षा बलों ने भी मोर्चा संभाला। दोनों ओर से कई राउंड फायरिंग की गई। त्योहारों के दौरान कहीं भी उपद्रव न हो, सख्त रहे सुरक्षा। सीएम मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय में दुर्गा पूजा समेत अन्य त्योहारों के मद्देनजर राज्य की कानून व्यवस्था की समीक्षा की। उन्होंने सभी जिलों के उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक को निर्देश दिया है कि सभी त्यौहार शांतिपूर्ण संपन्न कराए, कहीं भी किसी भी प्रकार की हिंसा और उपद्रव की घटना नहीं हो, इसे सुनिश्चित करें। सीएम ने अफसरों को निर्देश दिया कि सभी प्रशासनिक तैयारियां समय पर कर ले ताकि किसी भी प्रकार की अनहोनी की गुंजाइश नहीं बचे। सीएम के साथ बैठक में राज्य वरीय अधिकारियों समेत सभी जिलों के उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़े। देवघर के मधुपुर के अस्पताल का रजिस्ट्रेशन रद्द करने की मांग। देवघर के मधुपुर में इलाज के दौरान नर्स की मौत मामले में विधायक प्रदीप यादव ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात कर कार्रवाई की मांग की है। इस दौरान उन्होंने अस्पताल का रजिस्ट्रेशन रद्द करने की भी मांग की है। बता दें, राज्य के पूर्व शिक्षा मंत्री और पोड़ैयाहाट विधायक प्रदीप यादव ने मुख्यमंत्री से नर्स निशा की मौत की उच्च स्तरीय जांच करा कर दोषी डॉक्टरों पर कार्रवाई कराने की मांग की है। साथ ही अस्पताल का रजिस्ट्रेशन रद्द करने की भी मांग की है। इस दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री से dumka के हंसडीहा में बनकर तैयार हो चुके 100 बेड के अस्पताल को चालू करने की भी मांग की है। याचिका खारिज होने पर बीजेपी ने साधा हेमंत सोरेन पर निशाना। Jharkhand हाईकोर्ट से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका खारिज होने के बाद प्रमुख विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर बोलने का मौका मिल गया है। ईडी समन को लेकर हमेशा हेमंत सोरेन पर हमला बोलने वाली भारतीय जनता पार्टी ने सलाह देते हुए कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी के समक्ष जाकर अपनी बात रखनी चाहिए। Jharkhand बीजेपी के मीडिया प्रभारी शिव पूजन पाठक ने कहा है कि Jharkhand हाई कोर्ट के ताज़ा फैसले के बाद यह स्पष्ट हो गया है कि ईडी द्वारा भेजे जाने समन से मुख्यमंत्री को कोई राहत मिलने वाले नहीं है। ऐसे में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के समक्ष जाकर अपनी बातों को रखे, इसी में भला है।
एसीबी ने बीस हजार घूस लेते डीएसी ऑफिस के कर्मी को किया गिरफ्तार। एसीबी की टीम ने पेंशन की स्वीकृति दिलाने के नाम पर जिला शिक्षा अधीक्षक ऑफिस के कर्मी मिथिलेश गौतम को बीस हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। एसीबी की टीम मिथिलेश गौतम को अपने साथ धनबाद ले गई। बताया जा रहा है कि डीएससी ऑफिस के कर्मी ने पेंशन स्वीकृति को लेकर एक शिक्षक से रिश्वत की मांग की थी। इसकी शिकायत शिक्षक ने एसीबी से की। जांच में ये मामला सही पाया गया। इसके बाद उस कर्मी को रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया गया है। रामगढ़ से Ranchi आ रही कार में अचानक आग लगी। Jharkhand के रामगढ़ जिले के पटेल चौक के फ्लाईओवर पर शुक्रवार को करीब दो बजे एक रेंज रोवर कार में आग लग गई। बताया जाता है कि आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी थी। रेंज रोवर कार Ranchi की ओर जा रही थी। ओवरब्रिज पर पहुंचते ही कार की बोनट से आग की लपेटें निकलने लगी और देखते ही देखते आग ने पूरे कार को अपनी चपेट में ले लिया। कार पूरी तरह आग की लपटों में घिर गई। गनीमत ये रही कि आग के विकराल रूप लेने से पहले कार चालक कार से उतर गया था। यह भी बताया जा रहा है कि कार में कुछ और लोग सवार थे, वे लोग भी कार से सुरक्षित उतर गए थे। कुछ लोगों का कहना है कि कार में केवल चालक ही था। सूचना मिलने पर पुलिस दल व दमकल गाड़ी घटनास्थल पर पहुंची और काफ़ी मकसद के बाद आग पर काबू पाया गया। ओवर टाइम काटने से रनिंग कर्मचारी परेशान, जीएम से की लिखित शिकायत। देश में सबसे ज़्यादा लोडिंग करने वाले चक्रधरपुर मंडल के लगभग पचपन सौ रनिंग कर्मचारी इन दिनों परेशान हैं, क्योंकि ड्यूटी करने के बावजूद उनका ओवर टाइम काट लिया जा रहा है। पिछले दिनों टाटा नगर पहुंचे दक्षिण पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक अनिल कुमार मिश्रा से मेंस कांग्रेस ने मामले की लिखित शिकायत करते हुए जांच की मांग की है। रेलवे बोर्ड की हाई पावर कमेटी ने अनुशंसा की थी कि रनिंग कर्मचारियों से नौ घंटे ड्यूटी नहीं कराई जाए, जबकि चक्रधरपुर मंडल में मालगाड़ी व यात्री ट्रेनों की ट्रैफिक अधिक होने के कारण कर्मचारी औसतन हर दिन ग्यारह से तेरह घंटे ड्यूटी करते हैं, लेकिन जब ड्यूटी खत्म करते हुए तो उन्हें फ़ोन पर सूचना देकर ओवर टाइम काट दिया जाता है। त्योहारी सीजन में बिहार और बंगाल की ट्रेनों में बर्थ नहीं। Jharkhand से यूपी, बिहार और बंगाल जाने वाली ट्रेनों में त्योहारी सीजन के दौरान सीटें नहीं मिल रही है। Ranchi रेल मंडल से परिचालित होने वाली ट्रेनों में अभी से दुर्गा पूजा का असर दिखना भी शुरू हो गया है। वर्तमान में बिहार जाने वाली और पश्चिम बंगाल जाने वाली ट्रेनों में ज़्यादा भीड़ दिख रही है। रेलवे की आरक्षण तालिका के अनुसार हटिया इस्लामपुर एक्सप्रेस में 15 से 20 अक्टूबर तक स्लीपर में बर्थ नहीं है। वहीं बर्थ एसी में भी 19 से 20 अक्टूबर को सीट खाली नहीं मिलेगी। हालांकि रेलवे ने कुछ स्पेशल ट्रेनों का ऐलान किया है।
एक्सपो उत्सव मेले में उमड़ रही लोगों की भीड़। शहर के मोराबादी मैदान में एक्सपो उत्सव मेले में दूसरे दिन शुक्रवार को लोगों की भीड़ देखने को मिली। मेले में आने वाले लोगों के लिए सभी तरह की सुविधा का ख्याल रखा गया। यहाँ पार्किंग की अच्छी व्यवस्था दी जा रही है। महिला और पुरुष के लिए अलग अलग टिकट काउंटर की व्यवस्था की गई है। एक्सपो में pig stall, German stall, food stall, Jharkhand की महिला उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए अलग टेंट हॉल है। यहाँ बांग्लादेश की साड़ियाँ, इलेक्ट्रॉनिक आइटम, बच्चों को खेलने के लिए play zone, startup company, furniture world, Afghan के dry food, Gujarati bangles, Punjabi kurti, Korean hair accessories collection आदि उपलब्ध हैं। धन्यवाद।